नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj teach में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं बिहार लाइब्रेरियन भर्ती के बारे में। तो बहुत सारे बच्चों का बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि जो सर ये बहाली है कब तक, बहाली जो है कब तक आएगी और कब से इसका जो है फॉर्म भराएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बिहार में किसी प्रकार का भी बहाली आता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी जो है इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में INSTAGRAM का लिंक होगा, वहां जाकर आप फॉलो कर लीजिएगा। इससे ये आपको फ़ायदा होगा कि कोई भी नोटिस निकलता है तुरंत आपको इन्फॉर्म वहां INSTAGRAM के माध्यम से कर दिया जाएगा। तो बात करने वाले हैं कि बिहार लाइब्रेरियन की भर्ती जो आए दिन होने वाली है और जिसके बारे में जो है बिहार में बहुत ही चर्चा का विषय बना हुआ है कि ये बहाली कब तक आएगी, जबकि आपको न्यूज़पेपर में कितने बार देखने को मिल गया है और बच्चों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि जो सर ये बहाली है कब तक जो है इसका फॉर्म भराएगा। तो आपको बता दें कि जो ये बहाली है लाइब्रेरियन की, अभी इसके बारे में कोई फ़िलहाल में सूचना नहीं है, कोई भी अभी न्यू अपडेट नहीं मिल पाया है इसके बारे में। लेकिन आपको बता दें कि जो आपको टीचर की सातवीं चरण की बहाली होने वाली है, सेवेंथ फेज की जो टीचर के बिहार टीचर की बहाली होने वाली है, उसी के समय जो है इसका बिहार लाइब्रेरियन की नोटिस भी जो है आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि जो है ये जो हमारे बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी हैं, उन्होंने अपने बयान में साफ-साफ कहा है कि जो है सातवीं चरण की बहाली के साथ-साथ बहुत सारी जो है बहालियाँ जो है शिक्षा विभाग से निकाली जाएगी, जिसमें जो है उन्होंने बिहार लाइब्रेरियन की भी चर्चा की हुई है। और बिहार लाइब्रेरियन की बात करें तो इसके बारे में अधिक जानकारी आपको प्राप्त करने के लिए हमने इस पर और भी वीडियो बनाए हैं, जैसे कि आपको sylabus वगैरह के बारे में जानना होगा तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि इसमें क्या-क्या और साथ ही साथ इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और लाइब्रेरियन में बहाली होने के लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और क्या-क्या कोर्सेज करने पड़ते हैं, सारी जानकारी जो है दिए गए हैं। तो जो आप ये जानकारी अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो आप चैनल पर जाकर इसके बारे में पूरी डिटेल जो है आप देख सकते हैं। और जब भी ये बिहार लाइब्रेरियन के बहाली आता है या इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ निकल कर आता है तो हम आपको तुरंत ही वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे।
और इससे रिलेटेड जो है अभी के लिए आपको आ, मेरे पास कोई भी अपडेट नहीं है या बिहार सरकार के पास कोई भी अपडेट नहीं है और ना ही बिहार सरकार ने अभी के लिए कोई भी अपडेट दी है। लेकिन ये कही है कि जो है सातवीं चरण की जो शिक्षक की बहाली आएगी उसके साथ ही इसके जो नोटिस देखने को मिलेगी। तो और किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम कोशिश करेंगे कि उसका रिप्लाई दिया जाए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।